Hello friends, welcome to my youtube channel S K Sethi. My name is Shivam. Friends, आज हम डिस्कस करने वाले Visual Merchandising kya hai। हो सकता है ये टॉपिक कुछ लोगों के लिए नया हो, लेकिन जो लोग shopping mall, retail industry, five star hotel या बुटीक में जॉब करते हैं उनको अच्छे से पता होगा Visual Merchandising स्टोर की ग्रोथ के लिए कितनी इंपॉर्टेंट होती है। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले please subscribe my youtube channel S K Sethi, like and share और बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल सके। What is visual merchandising? Visual merchandising किसी भी प्रोडक्ट को कस्टमर की पसंद के अकॉर्डिंग उसके सामने पेश करने की कला को Visual Merchandising कहते हैं। Visual Merchandising का यूज़ ख़ास तौर पर मार्केट में प्रोडक्ट को कस्टमर की नज़रों में ज़्यादा से ज़्यादा लाने के लिए किया जाता है। विजुअल मर्चेंडाइज़र की डिमांड एकदम से मार्केट में बढ़ी है। उसका सबसे बड़ा रीज़न है कस्टमर का देखने का नज़रिया। कस्टमर उन्हीं प्रोडक्ट को लेना पसंद करता है जो मार्केट में उसे ज़्यादा दिखते हैं। आपने अक्सर ही सुना ही होगा, जो ज़्यादा दिखता है वही ज़्यादा बिकता है। इसी प्रोस्पेक्ट के हिसाब से विजुअल मर्चेंडाइज़र की डिमांड एकदम से बढ़ी है। अब हम बात करते हैं विजुअल मर्चेंडाइज़र की ज़रूरत कहाँ पड़ती है। किसी भी प्रोडक्ट को डिस्प्ले करने के लिए उसके टेक्सचर, पैटर्न, डिज़ाइन, कलर के मुताबिक डिस्प्ले करने के लिए विजुअल मर्चेंडाइज़र की ज़रूरत पड़ती है। विजुअल मर्चेंडाइज़र किसी भी प्रोडक्ट की सेल बढ़ाने के लिए प्रोडक्ट को इस तरह डिस्प्ले करता है जैसे कि ग्राहकों की नज़रों में ज़्यादा से ज़्यादा लाया जा सके, ताकि ग्राहक उस प्रोडक्ट को परचेज़ करने से अपने आप को रोक ना सकें। अब बात कर लेते हैं विजुअल मर्चेंडाइज़र में क्या-क्या खूबी होनी चाहिए। एक मर्चेंडाइज़र का काम क्रिएटिव होता है, उस पर फोकस होता है स्टोर में कस्टमर फुटफॉल बढ़ाने का। तो चलिए जानते हैं एक अच्छे विजुअल मर्चेंडाइज़र की क्या-क्या खूबी होनी चाहिए। मर्चेंडाइज़र को अपने प्रोडक्ट को रिप्रेजेंट करना आना चाहिए ताकि कस्टमरों को ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट कर सके। मर्चेंडाइज़र को अपने ब्रांड की पूरी जानकारी होनी चाहिए। मर्चेंडाइज़र को लेटेस्ट फैशन ट्रेंड की भी पूरी जानकारी होनी चाहिए। मर्चेंडाइज़र का कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होना चाहिए और एक अच्छे मर्चेंडाइज़र को कस्टमर साइकोलॉजी की भी समझ होनी चाहिए। अगर अभी तक आपने मेरी Responsibility of Marchandising वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है एक अच्छे मर्चेंडाइज़र की। अब बात कर लेते हैं Visual Merchandising फील्ड में आने के लिए कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं। Visual Merchandising फील्ड में आने के लिए आपके पास विजुअल या फैशन Marchandising का डिप्लोमा होना चाहिए।
और आपके पास मार्केटिंग स्किल और कस्टमर साइकोलॉजी का ज्ञान भी ज़रूर होना चाहिए, जो आपकी इस फील्ड में आने में बहुत मदद करेगा। इसके अलावा अगर आप Visual Merchandising फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आपको retail programming, retail management, fashion marketing, fashion designing जैसे कोर्सेज करके किसी भी बड़े स्टोर में इंटर्नशिप कर सकते हैं। विजुअल मर्चेंडाइज़र के लिए जॉब के ऑप्शन। हर एक फील्ड में जब से कंपटीशन बढ़ा है तब से विजुअल मर्चेंडाइज़र की डिमांड एकदम से बढ़ गई है, चाहे वो हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री हो, रिटेल इंडस्ट्री हो, फैशन इंडस्ट्री हो, इन फील्ड में हर समय पे डिमांड बढ़ती जाएगी विजुअल मर्चेंडाइज़र की। जैसे आप देख ही रहे होंगे आजकल retail outlet, shopping mall, five star hotel, boutique, इनकी संख्या दिन ब दिन बढ़ रही है। इसी कारण विजुअल मर्चेंडाइज़र की डिमांड भी तेज़ी से बढ़ रही है। आपके लिए बहुत सारे जॉब के ऑप्शन भी इस फील्ड में खुल रहे हैं। Thanks for watching this video. Bye bye.